ओ सखी सैया तो खूब ही कमात हैं, महंगाई डायन खा जात है। सखी सैया तो खूब ही कमात हैं, महंगाई डायन खा जात है। शुरू कहाँ से किया? मेरे ख्याल से शुरू ही होता रहता है हमेशा ज़िंदगी में, ख़त्म कभी नहीं होता। जब भी अभी यहाँ पहुँचा तो ऐसा लग रहा है मुझे अभी शुरू किया है मैंने। तो शुरू करने की ऐसी कोई वो नहीं होती, परिभाषा नहीं होती कि कब शुरू किया, कहाँ शुरू किया। आ, सिर्फ ये है कि अगर आप अपने जीने पे तवज्जो देते हैं तो ये बचपन से ही शुरू हो जाता है। तो क्योंकि कुदरत ने सबको दिया है, कुछ ना कुछ खूबियाँ सबके अंदर होती हैं, खूबियाँ भी होती, खामियाँ भी होती, और हम सब जानते हैं कि हमारे अंदर खूबियाँ क्या हैं, खामियाँ क्या हैं। अब आपकी जो खूबियाँ हैं, अगर आप उनको पहचानना अगर आपको आ जाए और उन्हीं खूबियों को अगर माँ बाप भी पहचानने लग जाएं तो मेरे ख्याल से रास्ता थोड़ा सा आसान हो जाता है, लेकिन बड़ा मुश्किल होता है। और ये भी है कि अगर रास्ता आसान हो जाए तो उस रास्ते में जीने में मज़ा नहीं आता, रास्ता अगर मुश्किल है तो जीने में मज़ा आने लग जाता है। मैं सच कह रहा हूँ, भाई ईमान में कह रहा हूँ कि मुझे मुश्किल रास्ते में बड़ा मज़ा आता है। अब ये जो यहाँ आके मैं बैठ गया हूँ और कहा गया कि कैसे शुरू किया, तो मुझे सबसे पहले मेरे जहन में आता है कि मैं एक्चुअली म्यूज़िक से मेरा ताल्लुक़ रहा है। अब म्यूज़िक मेरे जहन में कैसे आया वो मैं बताता हूँ। बिल्कुल एक छोटे से गांव का हूँ, बिल्कुल देहात, जहाँ बुंदेलखंडी बोली जाती, सा शाह में कोई फ़र्क नहीं होता, वहाँ से मैं, वहाँ मेरी पैदाइश। और आधार ताल, जबलपुर के पास एक जगह है आधार ताल, वहाँ एक तालाब के किनारे एक टीला, और टीले पे एक अकेला मकान और सारी ज़मीन वो हमारे नाना जी की थी, वहीं हम जाते थे उसी वहीं पे। तो गर्मियों के दिन हुआ करते थे, मैं तीन साढ़े तीन साल का रहा उस वक्त, हम लोग वहीं खेलते रहते थे। तो एक खेतों की जो मेड़ होती है उसके ऊपर से एक पापड़ बेचने वाला निकला करता था दूर से, वो सिर्फ एक घर के लिए पापड़ बेचता था, वहाँ से दूर से, मूंग का पापड़ लो, उड़द का पापड़ लो, मूंग का पापड़ लो, उड़द का पापड़ लो।
तो हम उसको बुलाते थे, ए पापड़ वाले, तो पापड़ वाला आ जाता था। फिर वो गाता भी रहता था और पापड़ भी देता रहता था। मूंग का पापड़ लो, उड़द का पापड़ लो, कितने चाहिए भाई? मूंग का पापड़ लो, उड़द का पापड़ लो, मूंग का पापड़ लो, उड़द का पापड़ लो। फिर कंधे पर रखा, मूंग का पापड़ लो, उड़द का पापड़ लो। बस उसके बाद में दिन भर घर में पापड़ बेचता रहता था। और वो पापड़ बेच बेच के मुझे म्यूज़िक तमीज़ आई, म्यूज़िक मैंने शुरू किया। फिर रास लीला, रामलीला और फिर बस सब वो दौर शुरू हुआ। तो बस वहाँ से मैं बस ऐसा दीवाना म्यूज़िक में कि म्यूज़िक है तो सब कुछ है, नहीं म्यूज़िक नहीं तो कुछ नहीं। मुझे एक सूरदास का इस वक्त भजन याद आ गया। एक सूरदास था, वो अब अपनी पत्नी उसकी आगे होती थी, उसके ऊपर वो हाथ रख के और वो निकलता निकलता था और गाते हुए निकलता था। मैं उसके पीछे पीछे जाके चला जाया करता था। तो वो गाता था, अरे आजू गई होती बो रही हो रस खान रही, कभी नंद के भो नहीं, बाको जियो जुग लाख करो रही, जसमती को सुख जात कहो नहीं। अरे तेली लगाई लगाई गया जन भोई बनाए बनाए डिठो नहीं, डारिया मेला निहारती आनन भारत ज्यो चुचकारत छो नहीं। ए धुरु भर आती शोभित श्याम तैसी बनी सिर सुंदर चोटी रे, खेलत खात फिर अंगना, पग पे जनिया कटी पीरी कछौटी। और वह छवि को रस खान बिलोकत भारत काम कला निधि कोटि। और काग के भाग बड़े सजनी, हरी हाथ से ले गयो माखन रोटी, हरी हाथ से ले गयो माखन रोटी, हरी हाथ से ले गयो माखन रोटी। तो ये था। तो मेरे पास कान थे, बस actor के पास कान होना बड़ा ज़रूरी है, सच कह रहा हूँ। अगर आपके पास कान है तो आप अच्छा बुरा सब सुनते रहेंगे और जो आपको चाहिए वो आप ले लेंगे, जो ना चाहिए वो छोड़ देंगे। उसके बाद पढ़ाई शुरू हो गई। अब पढ़ाई जैसे ही शुरू हुई और मैं तो दिन भर गाते ही रहता था, कुछ करता रहता। अगर नहीं गाने थी तो मैं बैलगाड़ी लेके चला जाता था, भैंसों के पीछे चला जाता, वहाँ अपनी भड़ास निकाल लिया करता था गा गा के। फिर साइंस दिलवा दी गई मुझे, साइंस पढ़ेगा तो जल्दी नौकरी मिल जाएगी, फैक्ट्री में नौकरी कर लेगा, और नौकरी के बाद फिर शादी कर देंगे, शा-, शादी के बाद बच्चे, बच्चे के बाद फिर उनकी बच्चों की ज़िंदगी शुरू। तो मैं कतई ये इत्तेफाक नहीं रखता इस तरह की ज़िंदगी से। तो मैंने तय कर लिया था कि मैं कुछ और, और ही करूँगा, ये वाली जो सब लोग वही कर रहे हैं, पूरा गांव का गांव, मैंने तय कर लिया था मैं ये सब नहीं करूँगा। साइंस ले ली मैंने। अब साइंस ली तो उन दिनों की साइंस सिक्सटीज़ के आसपास की साइंस अब समझ ही नहीं आती थी क्या रट्टे मार मार के किसी तरह हायर सेकेंडरी तक पहुँचे। उन दिनों ग्यारहवीं हुआ करती थी हायर सेकेंडरी, और वहाँ तक पहुँचे तो जब ग्यारहवीं के जब एग्ज़ाम हुआ बोर्ड से, तो पहले से मुझे एहसास हो गया कि मैं फ़ेल हो जाऊँगा। मालूम था कि फ़ेल होना ही है। तो एक दिन बाद रिज़ल्ट, कल रिज़ल्ट आने वाला, आज मैं परेशान था कि करूँ क्या, और फेल होना मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता था, क्योंकि कभी भी मैं कहीं भी कुछ उसमें गाने वाने जब भी गाता तो कहीं ना कहीं वो प्राइज़ ले लेके आ जाता था मैं वहाँ पूरे जबलपुर, पूरे शहर में। तो यहाँ मुझे लगा कि अगर फेल हो गया तो इससे बड़ी शर्मिंदगी वाली बात और कुछ नहीं हो सकती। तो सब एक चीज़ एक दूसरे से सब कुछ जोड़ा जोड़ा सा लगता है मुझे कि बिल्कुल चाह चाह को राह जो होती ना कि बस वैसे ही सब होते चला जाता है। आप अगर तहे दिल से बड़े शिद्दत के साथ अगर आप ज़िंदगी शुरू करें तो सब कुछ आपके आपको मिलते ही चला जाता है, बशर्ते कि आप परेशान ना हो, बस बस उन चीज़ों के मज़े लेते चलें। खैर जी, मैं कि कल रिज़ल्ट आने वाला है, आज मैं परेशान, तो आम के पेड़ के नीचे बैठा हुआ था, वहीं स्कूल के सामने आम था और समझ नहीं आ रहा था कि करूं क्या। तो वहाँ एक प्रोफेशनल भगोड़ा था जो मेरे क्लासमेट था, वो वो महीने में तीन चार बार भाग जाया करता था घर छोड़ के। तो मैं उसको प्रोफेशनल भगोड़ा कहता हूँ कि वो भगोड़ा था, नरेश सूरी उसका नाम था, अभी तो नहीं रहा वो। तो वो आ गया, पूछने लगे क्यों क्यों बैठो? मैंने कहा यार कल रिजल्ट आने वाला है और मैं तो बिल्कुल फेल होने वाला, समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। तो कहते कुछ क्या करोगे फिर? तो मैंने कहा मैं सोच रहा हूँ घर छोड़ के भाग जाऊँ। जैसे मैंने भाग जाऊँ कहा तो उसके अच्छा भागोगे? मैंने कहा हाँ जी बिल्कुल भाग जाऊँ यार, समझ नहीं आ रहा था। बोले चलो मैं भी भाग रहा हूँ। बस जी <clears throat> साथ मिल गया, मैं भागा। पहली दफ़ा मैं ट्रेन में बैठा और वहाँ से निकला और सीधे हम ललितपुर पहुँचे। रात को ललितपुर पहुँचे और वहाँ ललितपुर में एक नाटक कंपनी लगी लगी हुई थी। ये रंजीत कपूर के फादर की नाटक कंपनी थी, अन्नू कपूर उनके फादर की नाटक कंपनी थी, पारसी थिएटर। सबसे पहले मैंने थिएटर लफ्ज़ वहाँ पढ़ा कि थिएटर ये है, तो मुझे मालूम नहीं था थिएटर होता क्या है वो। मैंने तो वही राम रामलीला और रासलीला देखी थी। खैर वहाँ जी उस दिन हमने शो देखा और शो देखने के बाद हम बस स्टैंड पे सोए। उसके बाद वो फिर छोड़ के मुझे भाग गया, क्यों उसको तो भागने की आदत थी, अकेला छोड़ के मुझे फिर भाग गया वो। अब मेरी समझ नहीं आया मैं करूँ क्या। तो मैं पहुँचा वहाँ नाटक मंडली, यही जो थिएटर पारसी थिएटर, तो वहाँ पहुँचा तो मैंने कहा कि ऐसा ऐसा हुआ है मेरे साथ, मैं करूँ क्या, मैं कोई काम चाहता हूँ। तो कहने लगे क्या करते हो? तो मैंने कहा जी मैं गाना गाता हूँ। तो बोले सुनाओ। तो मैंने तो कहने क्या सुनाओगे? तो मैंने कहा गज़ल सुनाता हूँ आपको। तो उनको गज़ल सुना दी मैंने। गज़ल ये थी कि बदली तेरी नज़र तो नज़ारे बदल गए, ये चांदनी ये चांद सितारे बदल गए, बदली तेरी नज़र तो। लहरों से पूछ लीजिए, लहरों से पूछ लीजिए, साहिल भी है गवाह। लहरों से पूछ लीजिए, साहिल भी है गवाह। कश्ती मेरी डुबो के धारे बदल गए, बदली तेरी नज़र तो। तो कहने लगे कहने लगे बेटा गाते तो सुरीला लेकिन तुम्हारा तलफ़्फ़ुज़ बड़ा ख़राब है। तो मैंने उनसे कहा जी तबले पे गाऊंगा तो ठीक हो जाएगा। अब मुझे लगा कि तलफ़्फ़ुज़ का मतलब तबला, तबले से कुछ, तबले जैसा साउंड सुनाई दिया, तबला होगा कुछ। तो मैंने कहा तबले पे गाऊंगा तो ठीक हो जाएगा। तब वो सारे लोग हंसने लगे कि तबला, लोट पोट बच गई वहाँ तो कि तबला, तलफ़्फ़ुज़ तबला ये। तो फिर तब उन्होंने बताया कि तलफ़्फ़ुज़ का मतलब बेटा उच्चारण होता है, प्रोनाउंसिएशन होता है। मैंने कहा हाँ जी हाँ जी ठीक कर लूँगा, ठीक कर लूँगा, ठीक कर लूँगा। तो खैर मुझे दो रुपये पचास पैसे पर डे के हिसाब से उन्होंने रख लिया। दो रुपये पचास मुझे पैसे मिलते थे और मैं एज ए सिंगर उस नाटक कंपनी में भर्ती हुई। लेकिन एक बात बता दूं, सच कह रहा हूँ, वो मैं छः साल बिल्कुल खाना बदोशों की तरह वहाँ उस नाटक कंपनी में रहा और इतना मज़ा आया मुझे, इतनी ज़िंदगियाँ देखने मिली, इतने उस्ताद लोग मिले, इतने खलीफे और सारे लोगों से वास्ता रहा और उनके बीच में मैं बस, मेरे तो यही मकसद था कि बस ज़िंदगी में सीखते चलो। फिर वहाँ मैंने ये जो तलफ़्फ़ुज़, जो अपना तबला मैंने कैसे ठीक किया, फिर मैंने उर्दू लिखनी पढ़नी सीखी वहाँ। तब फिर मुझे चीज़ें समझ आने लगी, फिर उर्दू ज़बान का मुझे पता लगा, क्योंकि वहाँ मुंशी दिल लखनवी, आगा हशर कश्मीरी, इनके नाटक हुआ करते, उसमें बगैर उर्दू के तो कुछ होता नहीं था। तो फिर वही, फिर मेरा वो गज़ल का गज़ल हुआ बाद में, नहीं तो बस हम गज़ल ही सुनाते रहते थे पहले, फिर वो गज़ल हुआ। और धीरे धीरे फिर वहाँ छः साल फिर वो नाटक कंपनी ख़त्म हुई, फिर मैं लखनऊ आ गया। लखनऊ में फिर मैं ये बिहार जाया करता था, बिहार में मैं ऑर्केस्ट्रा के साथ जाया करता था, वहाँ गाने वाने गाया करता था। लेकिन पारसी थिएटर में मैंने कुछ मेरे ख्याल से एक साल के, एक साल तक मैं सीखने में लगा रहा। उसके बाद फिर मैंने लैला मजनू, शीरी फरहाद, आँख का नशा, जो उर्दू के बड़े बड़े प्लेस, उसमें फिर मैं लेकिन जी जान से लगा रहता। मेरा 24 घंटे बस यही था। मुझे ऐसा लगता कि सोने वोने की कोई जगह नहीं, आराम करने की कोई जगह नहीं है actor के लिए, बस मैं सीखने में लगा रहता था। तो बस यही सब करता रहता, सीखता रहता था। बड़े बड़े उस्ताद लोग थे, उनसे गाना सीखता रहता था। कहीं प्रॉपर किसी की शागिर्दी नहीं की, लेकिन सबसे सब कुछ जो मिलता था सीख। वहाँ एक और मैंने बात सीखी जो आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, हम सब के लिए, actor के जो पेशा अख्तियार करना चाहते हैं उसके लिए सबसे ज़रूरी ये है, वो जो मैंने वहाँ सीखा। एक वहाँ सार्जेंट बाबा हुआ करते थे जो करीब 82, 83, एक बयासी तिरासी साल के होंगे, वो गेट कीपर थे वहाँ पर। तो वो बहुत, उन्होंने पूरी ज़िंदगी ज़माना देखा हुआ था थिएटर का और लोगों का, actors का, बड़े-बड़े actors का। तो ये पृथ्वीराज कपूर, राज कपूर सब उन दिनों पारसी थिएटर किया करते हैं, सबका ज़माना देखा हुआ था उन्होंने। <clears throat> तो एक दिन हम वहाँ स्टेज पे ऐसे ही अपना अभ्यास कर रहे थे गाने का कुछ, तो मैं उन दिनों मुकेश, मन्ना डे इन, इनकी कॉपी किया करता था। ये जो नकल हो बिल्कुल वैसी हूबहू वैसी गा लेता था वैसी। तो सब लोग बड़े वो थे कि ये तो बिल्कुल वैसी कॉपी करता है और बड़ा तारीफ़ कर रहे थे, देखो ये मुकेश की तरह। उन दिनों मिलन के गाने चल रहे थे, राम करे ऐसा हो जाए, मेरी निंदिया तो ही मिल जाए, ये सब गाने होते थे, मुबारक हो सबको, समा ये सुहाना, मैं खुश हूँ मेरे आंसुओं पे न जाना, ये सब। तो मैं गा रहा तो ये जो मेरे साथ बैठे तो बड़े खुश हो रहे थे, सार्जेंट बाबा को बड़ा बुरा लग रहा था। जैसे उनने कहा कि देखो बिल्कुल वैसे हूबहू ऐसी गाता, मुकेश की तरह गाता, देखो बिल्कुल वैसी कॉपी। तो कहता उसके गाने से क्या होता है, तेरा क्या होगा, तुम्हारा क्या होगा। बोले अल्लाह ने जो तुम्हें दिया उसको टटोलो ज़रा, उसकी वो क्या है। तो मैंने कहा क्या? बोले जब तुम्हें खुद दिया हुआ है उसने गाना, तुम अपनी अपना क्यों नहीं करते, क्यों किसी की नकल करते हो। उस दिन के बाद मैंने नकल करनी छोड़ दी। फिर मैं अपने अपने अंदर अपने आप को ही खोजता रहा कि मेरे अंदर क्या है और क्यों है, क्या है, उसको कैसे मैं आगे बढ़ा सकता हूँ, ये उसको कैसे उस पर काम किया जा सकता है, कैसे उसको। फिर तब से शुरू हुआ, फिर मैंने नकल करनी बिल्कुल बंद कर दी, किसी की नकल नहीं, खुद ही ढूंढता रहा, खुद ही सब कुछ करता रहा। तो इस तरह के आपको आसपास मिल जाते हैं लोग, लेकिन हम लोगों को आदत होती है कि हमें वो बनना है तो उसकी नकल करनी शुरू कर देते हैं। ये सबसे ज़्यादा बड़ा गुनाह है actor के साथ, अगर आप किसी की नकल में नकल करने के लिए अगर हो गए, क्योंकि आपके अंदर खुद ही खूबियां हैं इतनी, उन खूबियों को ज़रा पहचान लीजिए और खामियों को भी पहचान लीजिए। खूबियों पे काम कर लीजिए, खामियों को खामियों को खूबियों में तब्दील कर लीजिए। सीधी सी बात यह है। उसके बाद वहाँ हुआ, फिर मुझे पता लगा कि N S D drama school है जहाँ थिएटर सिखाया जाता है।
तो वहाँ पहुँचा मैं, तो वहाँ मेरा बड़े आराम से मेरा, मैं बहुत डरा हुआ था क्योंकि जब मेरा वहाँ इंटरव्यू हुआ तो बहुत वो पीएचडी और क्या-क्या करके थिएटर में आए हुए थे, मेरे पास कुछ नहीं था। मैंने तो आ, नंगे ब्लेड से दाढ़ी बनाई तो तीन चार जगह से चेहरा भी कट गया था। एक जोड़े कपड़े लेके मैं पहुँच गया था वहाँ एनएसडी में। इब्राहिम अलकाजी साहब थे, तो उन्होंने तो जैसे मेरा इंटरव्यू हुआ सबसे लास्ट में था, तो बड़े छटपटाते हुए इंटरव्यू दिया। इंटरव्यू देने के बाद उन्होंने उसी वक्त कह दिया कि आपको स्कॉलरशिप भी दे दी और हम आपको सिलेक्ट करते हैं। वो कर लिया उन्होंने। फिर तीन साल में वहाँ रहा। वहाँ रह के मुझे फिर बाकी चीज़ें जो बारीकियाँ हैं, और दूसरी बात, मैं मैंने बहुत पहले actor का जो एक्टिंग लफ्ज़ है ना, बहुत पहले त्याग दिया था, बहुत पहले छोड़ दिया था कि जो सबसे ख़तरनाक है वो एक्टिंग लफ्ज़ ही है जो आपके जहन में होता है। जैसे ही आपसे कहा जाए कि भैया इसकी एक्टिंग करो तो आप उसी वक्त एक्टिंग हो जाती, वो रूह और वो आत्मा और वो सोल सब गायब हो जाता है। वो मुझे वहाँ समझ आया। अलकाजी साहब जब पढ़ाते थे तो वहाँ जो जो हुआ तब मैंने सब त्याग दिया। मैंने कि जो जो कैरेक्टर आपको किया जाए तो उसकी आत्मा को टटोल, उसकी आत्मा क्या है, ये नहीं कि उसकी नकल जो आप करने लग जाओ। तो फिर धीरे धीरे फिर एक्सरसाइज बहुत, योग और ये सब करते करते फिर वहाँ तीन साल फिर मुझे कैरेक्टर का डिसिप्लिन पता लगा कि कैरेक्टर में डिसिप्लिन होता है, कैरेक्टर का एक दायरा होता है, एक डिसिप्लिन होता है, उसके अंदर रहोगे तभी ठीक है, नहीं तो तो ऐसी धीरे धीरे चीज़ें समझ आती रही। फिर मैं तीन साल वहाँ रहा, फिर दस साल मैं एन एस डी रेपर्टरी में था। फिल्मों में आने का मेरा कोई इरादा नहीं था कि मैं फिल्म में काम करूँगा, कि थिएटर में जो सेटिस्फैक्शन मिलता वो कहीं नहीं था। तो मैं तो क्योंकि 77 में सईद मिर्ज़ा और ये सब लोग वहाँ थे एफ टी I में, तो वहाँ हम हमें भी अलका साहब ने भेजा था। तो लेकिन मैं, मेरे बहुत सारे लोग यहाँ आ गए, मैं तो सीधा वहाँ गया और मैंने रेपर्टरी ज्वाइन कर ली और दस साल में एन एस डी रेपर्टरी में, और तय कर लिया कि जब तक कोई ऐसा रोल नहीं मिलेगा कि करने लायक, तब तक मैं नहीं करूँगा फिर मैं, मैं थिएटर ही करूँगा, क्योंकि मुझे वहीं मज़ा आ रहा था। खैर फिर वो मैसी साहब मुझे फिल्म मिल गई, उसके बाद फिर Salaam Bombay मिल गई, फिर वो धीरे धीरे सिलसिला शुरू हुआ, तो थिएटर थोड़ा सा पीछे रह गया, मैं वहाँ आ गया और करते करते यहाँ पहुँच गया।
आपने बातों बातों में ये कहा कि आपने ज़िंदगी को बहुत ऑब्जर्व किया, तो बतौर कलाकार एक ये चीज़ होती है कि एक्टिंग की ट्रेनिंग लेते लेते हम at a very human level बदल जाते हैं।
हम्म, जी। हम्म, हम्म,
um, ज़िंदगी बहुत कुछ सिखा देती है वो ऑब्जर्वेशन से।
हम्म।
सो इस पर आप क्या लाइट थ्रो करना चाहेंगे?
देखिए, जैसे ही आप, जैसे आपके जहन में ये आए कि मुझे actor बनना है, तो actor आप खुद तो कुछ है नहीं, actor आप दूसरे का कुछ करोगे, अपना क्या कर लोगे। तभी उसी वक्त से आपको सबसे पहले ये तय करना चाहिए कि आपको अपनी ज़िंदगी नहीं जीना है, आपको दूसरी ज़िंदगी जीना है। तो बगैर ऑब्जर्वेशन के कुछ होगा नहीं। ऑब्जर्वेशन ऊपरी ढांचा नहीं, अंदर उसकी रूह में घुस के देखना चाहिए कि आप उसकी रूह में कैसे वो कर। Salaam Bombay में यही हुआ था कि मुझे, मैंने, मैं, मैं सिगरेट तक नहीं पीता और मुझे वहाँ ड्रग एडिक्ट क्या वो, वो था, तो मैं तो सिर्फ ये था क्योंकि मैंने वहाँ से कि आत्मा को कैसे पहचाना जाए। तो नाना से मैंने कहा कि भैया मुझे यार ऐसे लोगों से मिलाओ, तो मैं जाकर उनके बीच में बैठा रहता था सिर्फ, कभी मैंने सिगरेट नहीं पी, कुछ नहीं किया, लेकिन उनके जो पीने के पहले और पीने के बाद जो उनकी जो हालत होती थी, ना मिलने में क्या हालत होती, मैं वही देख देख के कोशिश करता रहता कि, कि अंदर क्या चल रहा होगा। तो एक्चुअली ये अंदर रूह को पहचानने की वो है, एक पेशा है कि आप रूह को कैसे पहचाना जाए, किसी दूसरे के सोल को कैसे पहचाना जाए। अगर आपको वो पहचानना आ जा, आ जाए तो फिर आप तो कामयाब है, फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। तो यही एक्चुअली यही अभ्यास है कि कैसे किया जाए। तो इसके लिए मेडिटेशन, ये एक्टिंग का पेशा मेडिटेशन इतना बड़ा वो है कि, और इसके लिए एक सबसे ज़्यादा जो मुझे ए, मदद कहूँ या जो वो सबसे ज़्यादा मुझे म्यूज़िक से मिला कि म्यूज़िक से मुझे, मैं कहीं भी पहुँच सकता हूँ, मैं कि मुझे कहीं भी, आप अगर म्यूज़िक से आपका ताल्लुक ना, आपको गाना बजाना है, कुछ ना आए, तो अगर आपको सुनना ही आ जाए, आप सुन के देख लीजिए, उसके सारे ये जो इमोशंस के जो जितने पहलू हैं ना, सारे सब सब समझ आ जाते हैं आपको। हंसना, रोना, गाना, नाचना, पीना, सब म्यूज़िक से सब कुछ भरा हुआ है। आप ज़रा गौर गौर करके देखिए। तकलीफ के भी बहुत बहुत सारे पहलू होते हैं, बहुत सारे हिस्से होते हैं। उंगली कट गई उसकी तकलीफ अलग है, किसी ने आपको धोखा दिया उसकी तकलीफ अलग है, किसी ने आपको आ, कोई आपका बहुत करीबी मर गया उसकी तकलीफ अलग है। सबकी तकलीफों में बड़ा फ़र्क फ़र्क है और म्यूज़िक में सब कुछ है, आप तो सारे सारे फ़र्क आपको पता लग जाएंगे। तो ये इत्तफाकन म्यूज़िक और मैंने कभी छोड़ा नहीं। सबसे बेहतर मेरा जो साथी है वो मेरा म्यूज़िक। मैं कभी भी जब कोई कैरेक्टर भी मुझे मिलता है तो मैं बस उसके उस कैरेक्टर को जितना भी समझ आता है उसके इर्द गिर्द म्यूज़िक सुनता रहता हूँ या गाता रहता हूँ या कुछ करता रहता हूँ और उस उसी उसी रूह में इन्वॉल्व होने की कोशिश में लगा रहता हूँ। दो चार दिन में फिर पता लग जाता है और, और जो कैरेक्टर दिया जाता है उसको पढ़ा, पढ़ने के बाद और पढ़िए और पढ़िए और पढ़िए, पढ़ते पढ़ते वो दिखाई देने लग जाता है, फिर सुनाई देने लग जाता है, फिर हिलने ढेलते डुलते नजर आने लग जाता है। अगर आप पूरी तरीके से उसमें शिद्दत से अगर उसमें डूब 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 डूबने की कोशिश करेंगे तब।
आप सिर्फ जागते ही रहेंगे तभी। मुझे, मुझे मैंने एक्टिंग में नहीं किया, वहाँ स्पेशलाइजेशन मैंने क्राफ्ट में किया, स्टेज क्राफ्ट में। अलकाई साहब ने कहा क्या करना चाहते हो, मैंने कहा मैं सब कुछ सीखना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा ठीक है स्टेज क्राफ्ट में जो स्टेज क्राफ्ट मजदूरों का काम है। मैंने कहा उस, और वाकई मैंने मजदूरी में बड़ा मज़ा आता है, मजदूरी में बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी आपको। आप actor बन के बैठ जाएंगे कुर्सी पे, आपको कुछ नहीं मिलेगा। ज़रा करके देखिए, घर की सफाई करके देख लीजिए, खाना बना के देख लीजिए, आपको कितनी सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। क्यों ये जगह ऐसी है जहां आप खुद अकेले होते हैं, काम करते वक्त आपके साथ कोई नहीं होता, आप अकेले होते हैं। खाना बनाते वक्त आपके साथ कोई नहीं होता, आप अकेले होते हैं। और अकेले करके देखिए, उस वक्त आपका जो जहन होता है वो, वो जहन इतना प्योर होता है कि आप कुछ भी जो सीखना चाहें, करना चाहें, इमेजिन करना चाहें, किसी में घुसना चाहें, म्यूज़िक में डूबना चाहें, वो सबसे बेहतर मुझे ऐसी लगी। और क्या होता है कि हम छोटे, एक, एक और लफ्ज़ यहाँ जो चलता है कि हम स्ट्रगल कर रहे हैं। भैया ज़िंदगी में कोई स्ट्रगल नहीं है, मैं सच बता रहा हूँ, स्ट्रगल है ही नहीं। स्ट्रगल वो, वो स्ट्रगल हुआ जब आपको पहली क्लास में आपका नाम लिखा था और जो स्कूल की जो घंटी बजती थी और आप उठ के और स्कूल जाया करते थे बस्ता लेके। अगर आप उसको स्ट्रगल समझते तो आप कुछ भी नहीं सीखते, आप यहीं भी, यहाँ भी नहीं पहुँचते। तो ये जो है ये स्ट्रगल नहीं है, ये आपकी मेहनत है। आप ज़रा आप, आप जागिए, अगर आप कुछ करेंगे नहीं तो आपको आप, आप कहीं पहुँच ही नहीं सकते, कुछ कर ही नहीं सकते। तो करने को, आप कुछ सीखने को स्ट्रगल कह रहे हैं तो मतलब मुझे तो बेईमानी लगती है। तो मुझे तो बड़ा मज़ा आता है। मुझे सबसे बेहतर दिन, जो सबसे खूबसूरत दिन थे वो थे मेरे छः साल पारसी थिएटर वाले, जहाँ मैं भूखे मरता था और सीखता रहता था। और मुझे आज भी सबसे ज़्यादा मज़ेदार, वहाँ तो लोग सूख जाते थे, मैं मेरे गाल निकल आते थे, सच कह रहा हूँ मैं, क्योंकि मैं उस, उसमें भी मज़े लेता था। आप मज़ा लेना सीख लीजिए ज़रा सा, तकलीफ़ों का मज़ा, क्योंकि हमारा काम ही वही है भैया, सेल्फ टॉर्चर। आप तकलीफ़ों का ज़रा सा मज़ा लेके देखिए और आपके अंदर कहाँ क्या तकलीफ़ हो रही है वो सेंसेस को पहचानिए, कहाँ अगर ये होता तो फिर कहाँ हो रहा है। यही हमारा पेशा है, वही हमारे काम आता है, वही आपका बैंक है, वही आप इकट्ठा करके जाएँ फिर वही इस्तेमाल करते चले जाते हैं आप। और धीरे धीरे फिर ऐसा है कि आपके पास एक पूरा खजाना भरा हुआ है जज्बातों का, इमोशंस का, बहुत सारी चीज़ों का, उससे फिर आप निकाल लीजिए, निकालते चलिए। सीधी बात यह है, मुश्किल कुछ नहीं है आपका। ये, ये मुश्किल हो, ये मुश्किल करता है। हम लेज़ी बहुत हैं हम लोग, वो काम करते रहे तो कुछ भी किताब उठा के पढ़ लीजिए या ना पढ़िए या कुछ लिख लीजिए या कुछ। मैं, मैंने तो वर्कशॉप बना रखी है क्योंकि वो मुझे फ़ायदा, मैं, मैं कहीं भी जाता हूँ, कहीं से बांस ले आता हूँ, कहीं कुछ करता हूँ, फ्लूट बनाता रहता हूँ, कुछ भी करता रहता हूँ। बहुत सारे इतने काम हैं अगर आप करना शुरू करें कि कमी नहीं है, लेकिन हम करते नहीं। हमें सिर्फ एक ही हमारा है कि हम actor बन जाएं। अब actor कैसे बने, चार डायलॉग याद कर लिए उससे actor नहीं बनते। आपको ज़िंदगी जीना सीखना पड़ेगा।
actor में सिर्फ आप अपनी जिम्मेदारी, आप अपनी ज़िंदगी की जिम्मेदारी नहीं उठा सकते, आपके औरों और ज़िंदगियों की भी जिम्मेदारी आपके अंदर होनी चाहिए। वो कैसे जी रहे हैं, वो कैसे महसूस कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें हैं। ये आसान नहीं है पेशा, आसान भी नहीं है, मज़ेदार भी बहुत है। अब थोड़ा सा मज़ा लेना शुरू करिए, देखिए फिर मज़े मज़े हैं, फिर आपको ये स्ट्रगल स्ट्रगल कुछ नज़र नहीं आएगा कि हम स्ट्रगल कर रहे हैं।
यस।
नमस्कार सर, मेरा नाम हनीजीत सिंह है, मैं दिल्ली से हूँ।
जी जी।
सर मेरा क्वेश्चन ये है आपसे कि आप अपने म्यूज़िक को एंड अपनी एक्टिंग से कैसे रिलेट करते हैं?
कैसे रिलेट करते हैं?
जी।
देखो ये सारी चीज़ें इमोशंस वाली बात होती है, जज्बातों की चीज़ें होती हैं, है ना। ये चाहे म्यूज़िक चाहे एक्टिंग हो, और दोनों एक ही हैं। म्यूज़िक कभी ख़त्म नहीं होता है, उसकी जो तासीर है ऐसी गहरी है, इतना अथाह समंदर है, सागर, वो कभी ख़त्म नहीं होता। आप जैसे ही शुरू करेंगे तो आपको तो गहराई और अंदर चले जाएंगे, वो कभी ख़त्म नहीं होता। जज्बातों का भी यही है, तो हम उसका थोड़ा सा सहारा लेके और अपने आप को वहाँ पहुँचा देते हैं जो हमें जज्बात पेश करने होते हैं, जो इमोशन पेश करने होते हैं, वो उसका सहारा लेके आप दे, देखिए एक, एक सेकंड में आप पहुँच जाएंगे।
Hello sir, my name is Adviti Verma.
जी।
मैं कानपुर उत्तर प्रदेश से हूँ।
जी।
सो, मेरा सवाल आपसे ये है कि आपने, अ, आप इतने सालों से इस इंडस्ट्री में वर्क कर रहे हो, फ्रॉम Salaam Bombay से लेकर Panchayat तक, आपका पर्सनली कौन सा सबसे यादगार किरदार है जो अभी तक आपने निभाया हो?
जो सबसे पसंद, मेरे सारे सब पसंद है, सब दिल से हैं मेरे, सब सबसे। मैं किसी को ये नहीं कह सकता ये, ये मुझे पसंद नहीं, ये शुरू में जो किए थे वो ज़्यादा थे कि उन्हें मशक्क़त बड़ी करनी पड़ी। एक प्ले ज़रूर था जो बैरी जॉन ने किया था, the fool, वो उस प्ले ने मुझे बहुत सारी चीज़ें दे दी, तो वो एक वो था। और मैसी साहब पहली फिल्म Salaam Bombay, तो ऐसे ही हैं कुछ फिल्में हैं जो बड़े करीब हैं दिल के, कि उसमें मशक्क़त, जिस जिस काम में मुझे बहुत मेहनत मशक्क़त करनी पड़ी वो मुझे याद रह जाते हैं।
अ, नमस्कार सर। सर मेरा नाम विशाल है, मैं वाराणसी यूपी से हूँ। तो अ, सर ज- जैसा कि आपने कहा कि अ, किसी भी actor की मिमिक्री मत करो, मतलब उसे कॉपी मत करो और अ, अपना जो है अपना वो चीज़ रखो ओरिजिनल, मतलब जो अपना है, और घुस जाओ किसी भी रूम में।
जी। जी।
तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपने बहुत सारे मतलब किए जो अनकाउंटेबल है, तो जब भी आपने अलग-अलग कैरेक्टर्स को अलग-अलग, चाहे थिएटर में करा हो चाहे फिल्म में करा हो, तो सर, अ, क्या एक्सपीरियंस आपका रहा है, क्या चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े उस कैरेक्टर्स को परफॉर्म करते वक्त और कैसे आपने उसको एनकाउंटर करा?
हम्म। देखिए, चैलेंज तो कुछ नहीं, सिर्फ आप थोड़ा सा अगर पहचानने लगे तो चीज़ें आसान ज़रूर हो जाती हैं आपके लिए। नकल करना ज़्यादा मुश्किल है, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप नकल करो तो एक तो उसमें आप हैं नहीं, आप खामा खा किसी जो नकल करने और उस पर काम कर रहे हैं जो आपके काम आने वाला नहीं है। आप सिर्फ नकल दिखा रहे, लोगों ने कह दिया वाह वाह क्या बच्चे हैं, और आप खुश होके और तमाम उम्र वही करते चले जा रहे हैं।
अपने अंदर का जो है उसमें थोड़ी सी आप मशक्क़त करने लग जाइए। मैं तो एक्टिंग की बात नहीं करूँ, मैं तो गाने में भी अपने फिल्मी गाने अपने तरीके से गाता था वहाँ पारसी थिएटर में। और इस दिल में क्या रखा है, तेरा ही नाम दबा रखा है। और इस दिल में, और इस दिल में, और इस दिल में क्या रखा है, तेरा ही नाम दबा रख। और इस दिल में क्या रखा है, और इस दिल में क्या रखा है, तेरा ही नाम दबा रखा। कितने आप, कितने आपके अंदर कितने जज्बात हैं, आप कितने जज्बात हैं, आप उनको आप, आप निकाल सकते हैं।
सर प्रणाम, मैं निरंजन, मैं Mumbai से हूँ।
जी जी जी
सर आपने आपकी ज़िंदगी के बारे में बहुत कुछ अभी बताया है और आपने एक शब्द बहुत बार रिपीट किया कि मशक्क़त।
जी।
तो अम, आप आपको उम्र का बहुत अच्छा अंडरस्टैंडिंग है ऑब्वियसली। एज एन actor उम्र क्या, what does it mean, what does age mean for an actor, ये एक क्वेश्चन है। और सर दूसरा क्वेश्चन थोड़ा I guess depressing हो सकता है, पर मशक्क़त की मौत क्या एक actor की मौत मानी जा सकती है?
मशक्क़त की मौत, मशक्क़त में कोई मौत नहीं होती।
हाँ सर, क्योंकि सर अ, ऐसा मुझे I don't know, मैंने बहुत बार देखा है कुछ कुछ actor जो यंग थे तब जिस शिद्दत से काम करते थे, जिस मेहनत से काम करते थे, वो मेहनत कुछ तौर तक मिसिंग हो जाती है आगे के उनके करियर में।
हम्म।
तो ऐसे ध्यान
तो कहीं ना कहीं उसके ईमान में खामी होगी, कहीं ना कहीं। अगर आप मेहनत करते हैं तो आपको फिर ये डिप्रेशन और ये और वो सारी चीज़ें नहीं होती।
जी।
हाँ, लेकिन आपको उस पर यकीन भी रखना होगा जो आप कर रहे हैं, यकीन भी रखना होगा। ये नहीं कि ज़रा सा किया और आपको हासिल हो जाए कि आपने ज़रा सी, तो वो है। और मशक्क़त ये है कि जो आपकी छटपटाहट है ना, वो छटपटाहट बरकरार रहनी चाहिए। वो जो आग अंदर, वो जो जुनून, जो दीवानगी, जो उन्माद जो है, वो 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 है। मशक्क़त मेहनत वो तो है, लेकिन ये जो छटपटाहट है और ये है, उसको, उस पर आप कैसे काम करें, और ये छटपटाहट बरकरार रहनी चाहिए। और इस छटपटाहट को आप अन्यथा ना लें, आप इस छटपटाहट को परेशानियों में ना लें, तकलीफ़ों में ना लें छटपटाहट को। ये छटपटाहट, अगर आप छटपटाएंगे नहीं तो आपको कुछ हासिल नहीं होगा। ये छटपटाना बड़े मज़ेदार होता है अगर उसका मज़ा लेना शुरू करें तब। और उम्र की जो बात, उम्र इस actor के लिए कोई मायने नहीं रखती। आप जैसी उम्र के बारे में सोचें तो उम्र आपके पीछे पड़ जाएगी।
उम्र का सोचिए मत। जैसे ही आपने सोचा कि मैं पैंतीस का हो गया, मैं चालीस का हो गया और मैं हो गया, बस उसी वक्त आप हो जाएंगे, उसी वक्त। सोचिए मत, आप बच्चे रहिए हमेशा। मैं भी अभी बच्चों से बड़ा सीखता हूँ, मुझे बड़ा मज़ा आता है। जो ईमान, जो वो है, सब कुछ उनके अंदर है। मेरे तो आदर्श बच्चे हैं, सच बता रहा हूँ मैं। अभी मैं उनको देख के अभी भी सीख लेता हूँ, जिस ईमान से वो अपनी बात कह जाते हैं वो बहुत मायने रखते हैं सब चीज़ें।
Can I request all of you to please stand and thank him? Clap your hands.
Thank you, thank you.